अभी सब्सक्राइब करें हमारा चैनल होंग ब्यूटी पालर और बेल की आइकन को प्रेस कर दी हमारे सारे लेटिस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हाई व्रिवान वल्कमी ओल इमार यूटीव चैनल आज के इस वीडियो में मैं आप से शेयर करने वाली हूँ एक ऐसे इंट्रिस्टिंग चीज जिससे इस्तमाल करकी आप अपनी हेल्थ के बार में पता लगा सकते हैं मैडिकल चैक अप तो कई बार कराते हैं पर क्या आपने कभी घर पे मैडिकल चैक अप करा है खुद का कैसे आप घर बैठे अपनो मैडिकल चैक अप करा सकते हैं जानते हैं आज के इस वीडियो से अपने medical check-up करने के लिए इस्तमाल करना है आपकी जबान का यानि टंग का और उसके अलावा आपको लीनी है एक spoon यानि की चमच अब आप इस spoon को जीब के हिस्से पे बार बार रब करें और आपको तब तक रब करना है जब तक कि इस पे लार ना लग जाए आपको चमच के उब्रे हुए भाग को इस्तमाल करना है इस जब आपकी इस चमच पे लार लग जाए उसके बाद आप इस चमच को एक polythene में pack कर दें और pack करने के बाद night lamp के सामने इसे एक मिनिट तक पकड़ के रखें आप जब light के पास इसे एक मिनिट रखेंगे उसके सबस्केण है इस जीक अलावा अगर इस चमच के उपर फीली परत चड़ जाती है तो इसका मतलब यह है कि आप थाइरेट के patient है कुईकि यह थाइरेट के संकेथ है अगर इस चम्मच के उपर सफेज कलर की बरत आती है तो इसका ये मतलब है कि आपके शरीर में infection हो सकता है आपको infection की शिकायद हो सकती है इससाथ अगर इस चम्मच के उपर औरेंज कलर की layer आती है तो ये दर्शाथा है आपकी kidney की problem को यानि कि आपके केड़नी ठंक से काम नहीं कर पा रही है तो इस तरीके से आप अपना basic test कर सकते हैं जिसमें आपको किसी भी consultation fees को देने की ज़रत नहीं है तो आज हे इस्तमाल करें इस तरीके को और जानें कि आपके शरी में कौन सार रोग है हमें पूरी उमिद है कि आपको हमारा वीडियो ज़रूर पसंद आया है तो प्लीज हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और हमारे वीडियो को लाइक और शेर करना पिलकुल न भूलें ऐसे ही इंट्रेस्टिंग वीडियो के लिए आप हमें पेस्बूक और इंस्ट्रेग्राम पे भी फॉल्लो गर सकते हैं फैंक्स वाचिंग सी यू सून